बात करते हैं ब्रश्शिक राशी की जो ब्रश्शिक राशी के जाता का अज आपको रियल इस्टेट प्रापल्टी में अगर फूजी निवेस करते हैं तो आपके लिए अच्छा रहेगा विबादी जमीन इताद करिदने से बचे हैं आपके रुखे हुए कारे संपन होगे भाई महनों के सुक में बदी होगी अगर आपका कोई भाई बहना भिभाहित है तो इसके विबा होने की संभवना बन रही है रोजी रोजगार के छित्र में किया गए प्रयाभ सार्थ होगा रोजगार आपकी में प्रगत होगी और नैतरह के कायर होने से मन परसंद रहdist है ग गुष्षे में कोई कारे ना करें गुष्षे पर नियंत्रा रखता है उपाय क्या करना है पीली हल्दी की गांट अपने पर्स में रखना आपके लिए अच्छा रहेगा और आज आपके लिए शुबंक है नौ शुब रंगे पीला लक मीटर है आठ हरी कृष्णे गुरु का परक्रम में आपका बहुत बहुत स्वागत है आज हम आपसे बात करेंगे कि पंचांग की क्या इस्थती है और आज का पंचांग में जे सुर्योद है कब होगा सुर्यास्त कब होगा राहुकाल कब है दिशासुल कब है कौन सी तिथी है कौन सा योग है कौन सा करहणे सारी ब बारव राशियों की क्या कहता है बारव राशियां कौन विदेश जाएगा किसका भागोदे होगा कौन खेल के छेतर में जाएगा कौन फिल्म बनाएगा कौन कहानी लिखेगा किसको राजनीती की छेतर में बड़ी सफलता मिलेगी एस सारी बात मैं आपको बताऊंगा किस अ ये भाग ये कुरू कारिक्रम आईयम सुर्वात करते हैं पंचंग से आज है 24 जून 2024 दीने सोमवार सुर्योदय हो चुका है सुबह पांच बच के 24 मिनट पर सुर्यास्तों का साम को साथ बच के 22 मिनट पर चंद्रमा है मकराशी में आज उत्रा सार नच्छत रहे कृष्ण प करके आठवत की 24 मिनट तक रहेगा पूरों दिशा का दिशासूल है आज आपको ध्यान रखना है कि दिशासूल में यात्रा न करें अगर लगता है यात्रा पूर्ण निर्धारित है यात्रा करना निवार है ता आप क्या करें कि एक दिन पूर सुम मुर्थ में प्रस्था आपको लाव दे सकता है इसका ध्यानौ अब आइएम बात करते हैं आज के महामंत्र के आज का महामंत्र है ओम् तत पुरुशाय विद्महे महादेव्य धिमहि तैन्नोर फरचोब्रय-याद यह जो महामंत्र है देवा धिदेव महादेव का है अगर आप इस महामंत्र का जब करते हैं ता आपके समस्थ प्रकार के समशाओं का समूल समधान होगा आपके आर्थिक के सिते ठीक होगी रोग और सत्रु परास्त होगे आपका जीवन सांदार होगा और अगर किसी प्रकार के परशानिया हैं सब समाप्त होगा आप पर भगवान भूले नात के कृप पाबर्शेगी रुद्राक्ष के माला से इस मंत्र को कम सकंव एक माला तीन माला अगर प्रतेक सो मार के दिन करते हैं ता आपके लिए अच्छा रहेगा